In this video, I am going to take you on a virtual travel experience to Ban Jungles. इस वीडियो को एंड तक देखोगे तो काफी फील आएगा, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, चेक आउट दे वीडियो. So today we are going to Ban Jungles and Ban Jungles, Ban का बेस्ट पार्ट है. और यहां से मंगनाड का रास्ता बहुत खूबसूरत है. आपको पता होगा कि हमारा पिछले वीडियो आगशी में ही खतम होगा एंड आज हम जाने वाले हैं Ban Jungles की तरफ, तो पूरा वीडियो देखना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना. अब बारिश होने वाली है और निकल रहे हम अपने बन की तरह जहां पर हमने रात को स्टे करना है क्योंकि बारिश ना काफी खतरना गाने वाली है, मुझे लगता है आने नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा लग रहा है कि बारिश आने वाली है, आगशी में थोड़ी देर रुके और थोड़ा सा मैच देखा जिसमें बिल्कुल भी इंट्रेस्ट नहीं आया, ये बाकी लोग जो हमारे साथ है, इनको इंट्रेस्ट आ रहा था और बैठ गी, यहां से अपना रास्ता शुरू हो रहा है, जिस पे हम लगातार आगे चलने वाले हैं, जब भी आप कभी इस से आओ, सबसे पहने तो आप आगशी किसी तरीके से पहुंच जाओ, और आगशी से आपको आना पड़ेगा, ये एक ही रास्ता है, यहां से आपको आगे निकलना पड़ेगा, फिर डिरेक्ट बन के लिए जो जो बीच में जगाई होंगी हम उनके निभी आपको नाम बता आगशी तक हमें लगे तकरीबन 45 मिनट इतना लग गया शायद, और रेस्ट भी हमने तकरीबन 5-5 मिनट किया हर जगा, और अभी हम आगशी से निकल चुके हैं, तो जो भी अपने साथ आगे होने वाला है, वो आप इंजोई करने वाले हो, और हम भी इंजोई कर रहे हैं, कि हमें ज्यादा पानी पिना चाहिए, क्योंकि जितना पानी हम पिएंगे और उतना ही हमारे लिए ज्यादा अच्छा होगा, इस इस इलाके में आप अगर कैम्पिंग करने के लिए आओगे, भूल तयारी के साथ आना, जो भी अपना खाने पीने वाला सामान होगा, लोकेशन चेक कर लो, हाहा, काफी खतरनाग हवा आरी है, बहुत थंडी हवावा आरी है, काफी मजा आ रहा है, तो जैसा हमें लगा था कि आसान होगा, आसान बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ताइम के बाद हम जहीं चल रहे हैं, और ऐसे इलाकों में जाने के लिए भी मतब प्रिपेर होना पड़ता है यहां पर आप खाई देख सकती होंगे थोड़ा न आपने इस इलागे से आराम से मस्त मज़े से चले कोई जल्दी नहीं है कोई कुछ नहीं है और नजारों को देखते देखते आगे चले तो यह है अपने अफजल भाई मुजी भाई है एन दादा हमारे आगे निकल रहे हैं मुझे लगता यह भी एंजॉई कर रहे हैं मैं तो अच्छे से एंजॉई कर रहा हूं और यह जगह है आगशी से थोड़ा उपर पांच-दस मिनिट चलने के बाद बिलकुल गोल इलाका ह यहां पर प्लैण जमीन है और साइट से पूरे जंगल ही जंगल है पेड है और इन पीड़ों का भूँत फाइदा होता है इनके बारे में हुझ कभी और बात करेंगे अभी तो बस अपना ट्रेक चल रहा है बत मज़ा हा रहा है काफी मज़ा अर अभी तो बिलकुल भी ने और आगे आने वाली वीडियो उगई वाफी आपने बंदे आगे चल रहे हैं यहां से नजारा है हमें बबाधन में पानी की तलाश थी यहां पे हमें पानी मिल चुका है थोड़ा-थोड़ा निकल रहा है लेकिन काफी है हमारे लिए बूंद बूंद से सुमंदर बन जाएगा हमारे पास दो बॉटल से और अपसल भाई पानी भर रहे हैं अपने साथ बॉटल जरूर रखे हमारे पास पर बंदे के पास अपने अपनी बॉटल थी और मेरी वाली बॉटल जो है वो गाई भोगी रास्ते में अभी हम अपनी दो तोड़ा सा अभी खाना खाने के बाद हमें अच्छे से उपर आप एक खाना जो हमने गर से पैक करके लाया हुआ है और ऐसे जंगल में जंगल के नजारों में हम खाना खाने वाले हैं वैग मुझे अभी भी पीछे यह क्योंकि दिल नहीं कर रहा है अभी डालने को ने चाहि तो अभी थकान बहुत कम हो रही है गुड निकालो यार गुड से मज़ा आता है फुल के खाने ले इस लोकेशन के हम खाना खाएंगे मुझाफर भाई का गोप्रो जो है वो डड़ हो चुका है हमारा फोन ड़ड हो जाएगा यह हमारे गोप्रो ड़ड हो जाएंगे तो हम का कि अची से चार्ज कर देंगे कि अज़गाएं और ज़ूआ कि यह कमेंट में बतार अब हम निकल चुके हैं वहां से पानी पी लिया हमने खाना अच्छे से खा लिया है कूछ इस तरह की कि अच्छे से लिग यहाँ पर आपि आगशी ही नाम है क्योंकि कि अच्छे ही न से अभी हम उपर नहीं चड़ पाए हैं आराम आराम से चल रहे हो रहे हैं मुझाफर बाई का गोप्रो जो है बिल्कुल डाड हो चुका है इस वकत हम सिर्फ अपने सदाम भाई को मिस्स कर रहे हैं क्योंकि अगर वह हमारे साथ आथा ना एक बैग उसने उठाना था तो हमार तरफ घास है और आप लोकेशन चेक कर सकते होंगे मतलब हर तरफ जो है पेड़ी पेड़ है दगंटाब रामा कुंट सारे इसके सामने फेल हैं काफी खतरना एक्सपीरियंस है हमारा यह मतलब इतना चलना और इतना खुशी से आना मतलब कितनी ज़दा खुशी हो रही है और फर्स टाइम गरवालों ने इतनी पर्मिशन दी है कि जाओ मोज मारो जब गरवालों से पर्मिशन मिलती है तो अलग ही मज़ा आता है जब ही तक जो है मैंने आप लोगं को सिनमेटिक शॉट नहीं दिखाए और मैं थोड़ा सा सिनमेटिक शॉट लेता हूँ और आप यहीं को दिखाता हूं इस जंगल में ट्रेول करने का अलग ही एंस था मैं लिए इस एक दिन में ज़ोभी एक्सपीरियंस किया इस जंगल में जब feel किया उसी फील को मैंने आप लुकं के लिए कैप्चूर करने की पूरी कोशिए वाइब कैसे यहां प dato आध कि एक्तम मस्तिय बुल्स कर अजिए क्या होग यही रहना चाहिए आ यहां अभागी मोटगार्थ उंख भॉटो य म bit और अधरान तरह डेक्टीश कुता यnai तो को यहां से ये तो बोर रहे हैं कि एक गैंटा लगें लेकिन इन के हिसाब से हमारे इसाब से तो दो गैंटे से प्लस है यहां पर उठाना बहुत मुश्किल बीजाओने कि हम लोग उन्राइड बार्ट केस्ट कर सकते हो भाई प्राइब मजाक ने हमारे आइंगराला का सथा एक को लिह कसम जे है था अब तो यह हमारी जर्नी शुरू हुई है और थोड़ी थोड़ी इंजॉईमेंट शुरू हो गी है तो जब हम अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचेंगे तो सोचो क्या इंजॉईमेंट होने वाली है इस जगा का नाम महरी है और यहां के नजारे काफी देखने लाएक है और यहां पर मुकान भी है हुमारे यहां लद के लोग हैं उनके यहां पर डेरे वगएरा है मुकान हैं उनके चोटे-चोटे यह पूरी जगा जो है इस जगा का नाम महरी है यहां के जगा के नाम पर मत जाओ यहां की जगा के घाम पर जाओ कुबसूरती पर जाओ पूरा इलाका जो है जंगल ही जंगल है इस साइड से जो यह वाला साइड है ना पूरे में रखत इतने खुबसुरत लग रहे ना दिल कर रहा है यहीं पर बैठे आप अभी तो यह हमारा कोई 10% भी सफर कंप्लीट नहीं हुआ तो सोचो जब हम उपर जाएंगे अभी तो ब बंद पहुचेंगे ना काफी मज़ा आने वाला एर इस टाइप के मकान है यहां पर देख सकते होंगे अब काफी टूटे फूटे होते हैं जुगार चलाने के लिए होते हैं तो टाइम पास के करना होता किसी तरीके से यार मैंने अपनी लाइफ में बहुत ट्रेवल किया ह इतना मज़ा आ रहा था मैं और मेरे दोश्त बहुत ज़्यादा खुश थे सोच रहे थे यही रहते हैं पूरी अमर बट हमें और भी आगे जाना था कि अब यहां पहुंच चुके हैं बन से थोड़ा नीचे और अपने साथ एक छोटा सा सीन हो गया हमारे टाइट की रसी जो है वो फट चुकी है चलो फिर सी लेगा इसको कौन अपन से लेगा यह यह अवनी जो चीज भटी वो मैं से लूगा अगर माल लो तो बैसे लूगा इतना एंजॉइ कर रहे न है यह लोग काफी मजा आरा थे को अपने इंजॉइमेंट चल रहे हैं इनकी बात होई थी स्वेपे बात हुई थी स्वेपे और यह कहीं और अपने आपके बात हुए यह अपनसे जोगा इंज ताहिए लगा ने ने अमरह एंटायर गाइस इंज नो प्तानी के च्श्ट रोल को डालें पर ते एंटायर ने टाहिए को बुरा हो रहा है पगड़ने नीं नी दे रहा है यह तो सुबासे हम चल रहे हैं हमेशा क्या होत इनने जो है ना टाइम टाइम पर बहुत बच्पन से महनत की होती है हम लोग आज कल के लड़के क्या है घर पर बस सोय रहेंगे खली पब जी फ्रीफायर वगर बस यहीं खेलते हैं अरे बाहर निकलो यार देखो बाहर में है बाहर के नजारे चेक करो बहुत कुछे बाहर मे अगर आप लोग घर से निकलोगे तो देखो बाहर नजारे के बस बीस मियाट का सफर जो और करना है अभी जस्त हम बन पहुंच चुके हैं इस जगह का नाम बन है और अभी हम डूंड रहें अपने टेंट के लिए जगह जो पलैन सी जगह हो जहां पर हम मस्त टेंट लगा स ждफ हैं अफ याफ फट्रनाग है और आ तो यहां पर नहींट यहां मेरे पीछ था वह प्यास पाणी फीरा था दादा gossip मेरे पीच आगए और मुझी अफ़सल वागनी कंterror निकल गए और मुझेे मुझे दिख रहे हैं आप पीछे चलता हूं में वहां पर a और देखते हैं मुझे लागता शायद उनको जगा मिल चुकी है जहां पर हमने अपना टेंट बिचाना है गई इतनी करीब से दोंद चल रही है ऐसा लग रहा है कि अभी जो है पूरा वाइट होने वाला है बन और नजारे जो है अभी छूप रहे हैं तो थोड़ी देर में सारी जो है दूंद खातम होने वाली है तब दक हम अपना टेंट वगएरा जो है अच्छे से बिचाएंगे और आप लोग उनको अच्छे नजारे दिखाएंगे जिसके लिए हम यहां पर आये हैं अभी तुने मेरे पीची करे उड़ा है अभी तुने मेरे पीची करे उड है बठ हमें लकडी जरुवी चाहिए क्योंकि हम एक जंगल में ऐसे जंगल में हम केंपिंग कर रहे हैं यहीं पर हमने यहां पर टेंट लगाना जब हम टेंट लगाएंगे वह भी हम आप लोगों को दिखाएंगे यह सुखा पेड़ है नीचे जलाए किसीने पहले से तो ह हम लोग इसी से लकडी तोड़ रहे हैं कि हमारे पास आज दो टेंटे साथ यह अपना वाला और यह मुझी भाई का तो अब जलीन में शायद अंदर से कुछ सेटिंग कर रहा है वाइस दूनों टेंट बिशाने के बाद हमारे साथ एक चाचा भी है जिन्होंने हमें बहु जमा भी है लेकिन यह पूरी रात के लिए नहीं है अभी हमें और लकड़ी लानी पड़ेगी चाचा अब तो हो नाव क्या आज चूँ गाईज इन चाचा ने हमारी बहुत मदद की मुझी और में ठक चुके थे एंड हमसे लकड़ी कटी ही नहीं तभी यह चाचा आए जोसतों अभी टैंट वगाएरा जो है लक्रहा है और समान जो है अपना इसका अपने टैंट सब्सक्राइब औरisted Всем benefit में और अभी हमया पर के तैयारी कर रहे हैं कुछ और इनने हमारे लिए लगड़ी लाई और हम इनको एक डिसकिट खिलाते हैं कि हमारा भी फर्ज बनता है जो बंदे हमारी मदद करें और हम उनकी न करें तो दस्तर खान लग चुका है और अभी मैं और दादा अंदर आ गया है मुझाफर भाई खाना परोस रहे हैं और बस काफी हो गया तैंट में यह हमारा नीट जो की काफी अच्छा बना हुगा है और साइड है अपना चैवल यह भी काफी अच्छा है टेस्टी लग रहा है अज मजा आएगा यार अज एक प्लेट नहीं आज दस प्लेटे खानी है तो एक प्लेट जो हमारी टूट चुकी अजय के लिए कि मूज़क खाना अपना रेडी हो चुका है तो यह है हमारा आज को आज की घान के सारे एक ही टैंट में आये हुए इस तैंट में कोई नहीं है क्योंकि एक अटा खाने का अलग ही मज़ा होता है चलो गयाइज बिसमिल्ला करते हैं बिसमिल्ला है प्लेट सीन पता क्या हुआ मोजी भाई ने लाई थी प्लेट और वो तोट चुकी है और अबजल ने ली है और मुझाफर भाई खा रहे हैं एक पतीले में चलो स्टेश्ट आ रहा है ना मतलब स्टेश्ट आना चाहिए हमें उससे वास्ता नहीं हमें चाहिए पॉली थिन में अब ही मिल जाता ना हम अराम से खाते हैं कि बहुत ज़्छाना बनाएं आपको हम कैसे फिल करा सकते हैं एसे प्लेट किसे कहा सोना है कहां नीं सोना है जो भी जुगाड करना क्यूंकि जंगल में है तो कुछ भी हो सकता है और यह आपने मुजफर भाई मैं खुद हूँ औ अपने तक्या के लिए क्योंकि यहां पे टिकड़ा जैसे हो रहा है तो मजा नहीं आ रहा है सोने का अगर आप लोगों को हमारे वीडियो में कोई भी प्वाट अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो सब्स सब्सक्राइब कीजिए इंस्टाग्राम पर फालो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर फालो कीजिए तो चलो गाइज मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए हुआ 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 है